तो प्रेंस अगर आप एक नए यूटूबर हो तो जब आप अपना यूटूब पे वीडियो अपलोड करते हो तो वहाँ पर आपको एक ओप्सन देखने को मिलता है उक्तूब देखने को मिलता है उसके निचे आपको दो खने को रहें या नो वहाँ पर आपको क्या सलेक्ट करना हो यह काफ ही इंप्सन आप सभी के लिए पता होने कि यस को करना हो तो इस वीडियो में मैं आपको बिल्कुल डीटेल में डीपली में समझाने वाला हूँ कि वहाँ पर आपको येस करना चाहिए कि नो करना चाहिए तो प्लीज वीडियो को कम्प्रीट वाच करना और अगर आप मेरे यूटूब चैनल पर नए हो वहाँ पर आपको येस करना चाहिए कि नो करना चाहिए वहाँ आपको वीडियो में बता रहा हूँ तो वीडियो को स्क्रिप मत करना तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं जब आप अपना वीडियो यूट्यूब पे अपलोड देखने को मिलते है जब आप उस पर खिलिक करते हो तो आपको देखने को मिलता है यस या नो तो इसका जो मतलब है वो यह कि आप जो वीडियो बना रहे हो अठारा साल से जो बच्चे नीचे के होते हैं जो अठारा साल से जो नाबालिक होते हैं इनको बोला जाता है तो उनके लिए आप वीडियो बना रहे हो या जो अठारा साल से उपर हैं वो वीडियो देखें आप तो फ्रेंस अगर आप अपनी YouTube चैनल पर अच्छी खासी एरिणिंग करना चाहते हो ना तो आपको इसको नो कर देना अगर आप इस पर यस कर देते हो ना तो आपका वीडियो 18 साल से उपर के लोग नहीं देखेंगे आपका वीडियो यूटूब 18 साल से उपर के लोगों के पास तक नहीं पहुचाएगा तो आपको क्या कर देना नो कर देना कि आपके चनल पर जैदा व्यू आएं उमीद है आपको समझ में आ गया है अगर आप अच्छे से एर्णिंग करना चाहते हो न तो आपको इन दोनों को नो ही सलेट कर देना है इसको भी नो कर देना है और इसको भी नो कर देना है तो अगर आप अच्छी कासी एर्णिंग मैं बार बार आपको बता रहा हूं अगर तो आपको बहुत ही लोगी रिंडिन्ग हो जाती है बहुत ही कम आपको पैसे मिलते हैं जब मुझूअ कर देना है यहां पर भी नो कर देना है यहां पर नो कर दिया आपने तो इसका मतलब है कि आपके वीडियो 18 साल से जितने भी और के लोग हैं वह सारे देखेंगे 19 साल 20 स साल यह सभी लोग देखेंगे और आपकी रिदिंग भी कापी अच्छी खासी होगी फ्रेंज के तो उमीद है कि आपको समझ में आ गया फ्रेंज को तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टोपिक के साथ अगर आपका कोई डाउट है कुछ सने कोमेंट है क्यों रह तो वीडियो देखने के लिए सुक्रिया जैंप्रेंस